अस्सलाम बच्चों, मैं हूँ आपकी दोस्त सीरत फातिमा। मैं आपको पढ़ने के यूनिक तरीके बताऊंगी, ऐसे तरीके जिससे आप बहुत जल्द सीखेंगे। Easy way of learning, English, Urdu, math, ये सब मैं आपको बेसिक सिखाऊंगी। चलो आइए चलते हैं व्हाइट बोर्ड की जानिब।
सबसे पहले मैंने आपके लिए लिखा है अलिफ।
सबसे पहले मैं लिख लेती हूँ अलिफ। अब मैं आपके सामने लिखूंगी बे। बे का एक लिखने का ये asaan tariqa होता है। एक लाइन लगा देंगे इधर और दूसरी लाइन लगा देंगे इधर। और अब मैं इसके नीचे एक और लाइन लगा दूंगी तो ये बन जाएगा बे। और उसके इसके नीचे एक नुक्ता लगा देंगे। अगर दो नुक्ते इसके इधर लगा दें तो ये बन जाएगा पे। देखा ये लिखना कितना आसान है तरीका। अब लिखती हूँ ते। ते की एक लाइन इधर और दूसरी इधर और एक सीधी लाइन इसके नीचे। इसके ऊपर दो नुक्ते लगा दें, ये बन गया ते। एक नुक्ता और लगा दें तो से। बहुत ही आसान है। अब मैं लिखूंगी जिम। जिम की एक लाइन इधर, एक लाइन इधर, बिल्कुल एक ही तरह। दूसरी लाइन से सीधा टर्न दे, के अंदर एक नुक्ता लगा दे तो ये बन जाएगा जिम। वेरी इजी। अगर दो नुक्ते इसके अंदर और लगा दें तो ये बन जाएगा चिम। फिर हम सब नुक्तों को हटा दें तो ये बन जाएगा है। अगर इसके ऊपर एक नुक्ता लगा दें तो ये बन जाएगा खे। देखा कितना आसान है। अब मैं आपके सामने लिखूंगी रे। रे की एक लाइन सीधी, एक लाइन टेढ़ी। लाइन लगाने के बाद ये बन गया रे। ऊपर एक नुक्ता लगाए तो रे। इससे आसान तो आपको किसी ने नहीं बताया होगा। अब मैं आपको सिखाऊंगी सीन, शीन, स्वाद, काफ, लाम और नून। ये सब एक जैसे लिखे जाते हैं। मैं आपके सामने कुछ इस तरह लिख के देती हूँ। अब इनमें थोड़ी थोड़ी तब्दीली करनी है तो ये ऊपर वाले लफ्ज़ बन जाएंगे। सबसे पहले हम सीन लिखेंगे। इसके दो दंत बनाएंगे तो ये बन जाएगा सीन।
कितना आसान। के ऊपर तीन नुक्ते लगाए तो ये बन गया शीन। अगर हम इसके गोल दायरा बना देंगे इसके साथ तो ये बन जाएगा स्वाद। अगर हम इसके अंदर एक दायरा लगा देंगे तो ये बन जाएगा काफ। अगर इसके लाइन लगा दें तो ये बन जाएगा लाम। अगर इसके अंदर एक नुक्ता लगा देंगे तो ये बन जाएगा नून। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दें। शुक्रिया। टाटा।